हमारा किया कुछ ऐसा है जैसा मैंने सुना है, एक छिपकली एक महल में रहती थी। छिपकलियों में कहीं शादी विवाह था, बैंड बाजे बजे, शहनाई बजी, निमंत्रण आया। लेकिन उस छिपकली ने कहा, मैं आ ना सकूंगी, देखते हो मेरा काम, अगर मैं जाऊं तो ये पूरा महल गिर जाए, इसे मैं संभाले रखती हूं, मुझ पर बड़ा दायित्व है। तुम जो घास फूस की झोपड़ियों में रहते हो, ठीक है, तुम चले भी जाओ तो कुछ हर्ज नहीं है, लेकिन ये बड़ा महल है, भारी हानि हो जाएगी मेरे जाने से, मेरा आना संभव नहीं। अब छिपकली ऐसा सोचे तो आश्चर्य नहीं है, क्योंकि सभी छिपकलियां ऐसा ही सोचती हैं। आदमी भी ऐसा ही सोचता है, मेरे बिना सब अस्त व्यस्त हो जाएगा, मैं ना रहूंगा तो दुनिया का क्या होगा, महल गिर जाएंगे, जिंदगी का तारतम्य टूट जाएगा। यह जो मैं भाव है, ये बड़े बड़े सूक्ष्म रास्तों से लौट आता है। ये धर्म के नाम पर तपश्चर्या बन जाता है, योग बन जाता है। फिर तुम सोचते हो कि मेरे योग से परमात्मा करीब आएगा, मेरी साधना से सिद्धि होगी, मगर तुम्हारी साधना और तुम्हारी सिद्धि में उतना ही संबंध है जितना छिपकली में और महल के संभलने में, इससे ज्यादा नहीं।